हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, study smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये Mensuration का पार्ट थ्री है। यहाँ पे हम देखेंगे टोटल फाइव क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में अगर आएंगे तो आपको कैसे सॉल्व करना है इसको आप देखेंगे। तो मैंने Mensuration के और सारे पार्ट्स बनाए हुए हैं, आपको देखना है अगर तो यहाँ पे मैं दे रहा हूँ प्लेलिस्ट का लिंक, जिस पे क्लिक करके आप Mensuration के वो सारे पार्ट्स देख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हम। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। A cow is tied on the corner of rectangular field size thirty into twenty meter by a fourteen meter long rope. The area of region that she can graze. कि कह रहे हैं कि कोई गाय है जो किसी रेक्टेंगुलर फील्ड में जिसकी साइज दिया गया है क्या थर्टी इंटू में ट्वेंटी मीटर्स है। देखिए यहाँ पे अगर ऐसे बनाऊँ, ये आपका रेक्टेंगुलर मान लीजिए फील्ड है, इसके किसी भी एक कॉर्नर पे कोई भी ये गाय आपकी बंधी हुई है, ठीक है। तो कह रहे हैं कि इसकी लंबाई कितनी है रस्सी की जिससे बंधी हुई, चौदह मीटर ये लंबी है रस्सी। तो कह रहे हैं कि बताइए कि वो एरिया क्या होगा जिसको वो पूरा ग्रेज कर सकती है, चर सकती है। तो आपको ये बताना है कि वो पूरा एरिया कौन सा होगा। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि मान लीजिए मैं यहाँ पे कहता हूँ कि इस कॉर्नर पे यहाँ पे ये गाय बंधी हुई है, तो ये जो आपकी रस्सी होगी हमेशा ये स्ट्रेच ही आपको लेना है। मतलब स्ट्रेच का मतलब मान लीजिए चौदह सेंटीमीटर की रस्सी है तो ऐसे लूज ये रस्सी नहीं हो सकती, हमेशा ये तनी हुई ही होगी। क्वेश्चन में लिखा हो चाहे नहीं, आपको ये एकदम तनी हुई रस्सी को ही लेना है, तभी आप निकाल सकते हैं पूरा एरिया कितना वो चर सकती है। तो मैक्सिमम एरिया आपको निकालना है तो हम क्या करते हैं, मान लीजिए चौदह सेंटीमीटर ये आपकी रस्सी है, तो यहाँ से ये इतना पूरा एरिया चर सकती है कि नहीं बताइए। यहाँ पे अगर बंधी होगी तो इतना पूरा एरिया चर सकती है। तो ये आपको मिल गया क्या एरिया, ओके। तो इसमें ध्यान क्या देना है, इसमें आपको ध्यान देना होगा ये एंगल आपका कितना है यहाँ पे जो बनेगा। तो यहाँ पे बताइए रेक्टेंगल है तो ये कितना होगा, नाइन्टी डिग्री होगा कि नहीं होगा, तो नाइन्टी डिग्री होगा, जाहिर सी बात है नाइन्टी डिग्री होता है। तो बस ये आपको पता चल गया। इसके बाद का काम आपका आसान हो गया है। आसान कैसे हो गया है, ये आप देखिए आपका सर्कल टाइप का कुछ बन रहा है, लेकिन ये पूरा सर्कल आपका है नहीं, केवल इतना ही एरिया वो चर सकती है। तो इतना एरिया केवल आपको निकालना है। तो बताइए सर्कल का आपका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, तो सर्कल के एरिया का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, ओके। लेकिन यहाँ पे आपका ये केवल 90 डिग्री तक ही ये घूम सकती है, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे और कुछ नहीं कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम 90 डिग्री ऊपर लिखेंगे और बटे में क्या कर देंगे 360 डिग्री। 360 मतलब क्या, पूरा एरिया का पूरे सर्कल का एरिया कितना होगा, 360 डिग्री अगर हम यहाँ से पूरा घूमे तो। लेकिन अभी हम केवल इतना पार्ट ही कवर कर रहे हैं तो हम केवल 90 डिग्री लेंगे, ठीक है। या आप दूसरे शब्दों में कहें तो केवल चौथाई पार्ट ही हम इसका ले सकते हैं, क्योंकि वन बाई फोर्थ ही यहाँ पे ये घूम सकती है चरने के लिए। तो यहाँ पे आपको आर की वैल्यू क्या रखनी है, जितनी लंबी आपकी ये रस्सी होगी यही आपकी क्या होगी, आर की वैल्यू ये होगी। तो इसके बाद आपको बस एरिया निकालना है, तो क्या करेंगे, सारी वैल्यूज़ को आप पुट कर दीजिए। तो जैसे ये 90 है, ये 360 है, ये आपका वन बाई फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। पाई की वैल्यू आपको कहा है कि बाईस बटे सात यूज करनी है, तो आप बस उसको रख दीजिए वन बाई फोर, बाईस बटे में सात। आर की वैल्यू क्या रखनी है आपको, तो आर की वैल्यू रखनी है 14 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे रखेंगे 14 और ये क्या गुणे में 14, सात गुणे में दो चौदह हो जाएगा, दो और ये चार कट गया दो बार में, ये ग्यारह बार में कटा, तो ग्यारह और चौदह का गुणा करना है, कितना आसान होता है आपको पता है, कितना जाएगा एक सौ चौवन, ये आपका मीटर स्क्वायर ये एरिया होगा जो वो गाय चर सकती है। तो एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर आपको निकालना है, थर्ड ऑप्शन आपका है, सही है, बस ऐसे ही करना है। तो बस एक बात का ध्यान रखिएगा आप कि आपको जो भी एंगल यहाँ पे मिलता है उसको आप ऊपर रखेंगे और नीचे 360 रखेंगे। इन केस ऑफ ये जो चरने वाले आपके क्वेश्चन आएंगे कि इतना कहीं कहीं कॉर्नर पे बांधा गया है, बीच में बांधा गया है। अब यहाँ पे जो 30 मीटर इंटू 20 मीटर था इसका कहीं पर भी यूज नहीं हुआ, लेकिन इसका भी यूज हो कैसे सकता था आपको बता दूं कि अगर यहीं पे पूछ लेता कि वो एरिया बताइए जो वो नहीं चर सकती, मतलब ये बाहर वाला एरिया आपको अगर पूछा जाता तो, तो कैसे करते इसको, ये 30 होता और ये 20 होता, तो आप पहले इतना एरिया निकाल लेते कितने एरिया तक वो ट्रेवल यहाँ पे कर सकती है, और उसके बाद इन दोनों से आप निकालते रेक्टेंगल का एरिया, फिर दोनों को घटा लेते तो आपको ये बाहर वाला एरिया मिल जाता। तो अगर ऐसे क्वेश्चन पूछता तो क्या करते, एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर आया है जितना एरिया में ये यहाँ पे आपका ग्रेज कर सकती है, तो रेक्टेंगल का एरिया कितना होता, एल इंटू बी तीन सौ तीस गुणे में बीस कितना हो जाता है, ये तीन दूनी छः, ये कितना हो जाता है छः सौ। एक सौ चौवन इसमें से आप क्या करते, घटा लेते, तो घटाएंगे एक सौ चौवन कितना आ गया, सौ घटाएंगे तो आएगा पाँच सौ, पाँच सौ में भी आप चौवन घटा देंगे तो आपको कितना मिलेगा छियालीस, तो कितना आ जाएगा ये आपका आ जाएगा चार सौ छियालीस मीटर स्क्वायर, ये आपको आंसर मिलेगा। तो इसी तरह आपको करना होगा। तो देखिएगा कि सारी वैल्यूज़ आपकी यूज़ हो पा रही हैं कि नहीं, तो टेंशन मत लीजिएगा, जो आपको काम है केवल उतने पे ध्यान दीजिएगा। आपका क्या वैल्यू दिया गया है फालतू में उसको यूज करना ही करना है ऐसा ज़रूरी नहीं है। मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा। इसका एक एक्सटेंशन क्वेश्चन भी आता है, उसको भी मैं आपको करा देता हूँ जिससे आपका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा और क्लियर हो जाए। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि at each corner of triangular field of side 26 metre, 28 metre, 30 metre a cow is tethered by a rope of length 7 metre. The ये आर लिखा हुआ है, ये एरिया है, the area ungrazed by the cow is. कह रहे हैं कि आपकी कोई अब ट्रायंगुलर फील्ड है, रेक्टेंगल नहीं है, क्या है, ट्रायंगुलर फील्ड है। मान लीजिए ऐसे ही आपकी ये ट्रायंगुलर फील्ड है, कह रहे हैं कि इसके हर एक कोने पे, यहाँ पर भी, आपके यहाँ पर भी और यहाँ पर भी एक एक काऊ बंधी हुई है और कौन उसकी रस्सी की लेंथ क्या है, सात मीटर है। तो मान लीजिए सात मीटर की लेंथ होगी तो ये इतना एरिया कवर करेगी, इसकी सात मीटर की लेंथ होगी तो ये इतना एरिया कवर करेगी, और इसकी सात मीटर की लेंथ होगी ये इतना एरिया कवर करेगी। और इसकी साइड्स दिया हुआ है कितनी है, ट्वेंटी सिक्स, और ये है आपकी ट्वेंटी एट और ये आपकी थर्टी है। साइड्स को लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं हो सकती है, आप कुछ भी मान सकते हैं तीनों साइड की वैल्यू। जरूरी नहीं कि इसको ही ट्वेंटी सिक्स मानिए, किसी को भी ट्वेंटी सिक्स मानिए, ट्वेंटी एट मानिए, थर्टी मानिए, इसमें कोई भी ऐसी परेशानी वाली बात होगी नहीं। आपको यहाँ पे अब क्या निकालना है, जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया था कि आपको वो एरिया निकालना है जो इनके द्वारा कवर नहीं होता है, मतलब ग्रेज नहीं किया जाता है, ये बीच वाला एरिया आपको निकालना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हमको पहली बात तो ये पता होना चाहिए कि ये सब तीनों मिला करके कितना एरिया ग्रेज करती हैं, और उसके बाद हमको ये ट्रायंगल का एरिया पता होना चाहिए, दोनों को घटाना होगा। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे हम, मैंने क्या कहा था कि आपको मेज़र करना होगा कि ये आपका एंगल कितना है, तभी आप निकाल सकते हैं, क्योंकि इतना तो पता है कि क्या होगा, सर्किल होगा, तो सर्किल का आपका एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. लेकिन यहाँ पे सर्किल का पूरा एरिया मतलब क्या, शुरू से लेके अंत तक अगर हम कर, आते हैं तीन सौ साठ डिग्री घूमते हैं तब होता है पाई आर स्क्वायर. लेकिन यहाँ पे हम पूरा नहीं जा रहे हैं, तो कितना जा रहे हैं ये आपको देखना होगा। तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं दिया हुआ है कि आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल है कि क्या है। इक्विलेटरल ट्रायंगल होता तो सब आपका सिक्सटी डिग्री पे होता, तब हम निकाल सकते थे सिक्सटी अपॉन में थ्री सिक्सटी करके। तो यहाँ पे कुछ दिया नहीं है तो हम क्या यूज़ करेंगे, हम सिंपल सी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे कि कोई भी आपका ट्रायंगल होता है तो उसके जो एंगल का सम होता है वो आपका कितना होता है, तीनों एंगल का सम होता है वन एट्टी डिग्री। तो हम तीनों का एक साथ ही निकालें। ये तो पता है कि हमको तीनों अगर जोड़ देंगे तो एक सौ अस्सी से ज़्यादा ये होगा नहीं। ओके, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे एक सौ अस्सी और नीचे क्या लिखेंगे बटे में तीन सौ साठ। बस एक सौ अस्सी से तीन सौ साठ दो बार में कट गया, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात और आर की वैल्यू सात आप रख दीजिए, तो आ जाएगा एक बटे में दो, बाईस बटे में सात गुणे में आर की वैल्यू क्या है सात और गुणे में सात, सात से सात कट गया, दो से बाईस कट गया, ग्यारह गुणे में सात कितना गया सतहत्तर मीटर स्क्वायर मिल गई आपको वैल्यू। वो एरिया है जो इन तीनों गा-, गायों के द्वारा ग्रेज किया जा रहा है, तो ये आपको मिल गया एरिया पूरा, तीनों का टोटल मिला है। ऐसा नहीं कि अब इसमें तीन से गुणा करना है, क्यों नहीं, क्योंकि हमने यहाँ पे तीनों एंगल को जोड़ करके ही एक साथ निकाल लिया है। ठीक है, अब यहाँ पे हमको निकालना होगा ये जो ट्रायंगल है इसका एरिया क्या होगा। ठीक है, ये जो आपका ट्रायंगुलर फील्ड है इसका एरिया क्या होगा, तो यहाँ पे हमको पता है कि एरिया के लिए हम यूज़ करते हैं one by two into B into H, ये हमको पता है कि यूज़ करते हैं।
ट्रायंगल के लिए, लेकिन यहाँ पे हमको बी और एच, यहाँ पे बी तो मान लीजिए कोई भी हो सकता है, लेकिन एच की वैल्यू हमको दिया नहीं है। तो हमको जो दूसरा फॉर्मूला होता है हीरोन्स फॉर्मूला जो मैंने बताया था फर्स्ट पार्ट में आपको, वो यूज़ करना होगा। तो उसके लिए हमको क्या निकालना होगा, सबसे पहले निकालना होगा एस। एस कैसे निकालते हैं, तीनों साइड्स को ऐड करेंगे और अपॉन में क्या करेंगे टू। तो 26 प्लस 28 प्लस 30 और अपॉन में क्या करेंगे टू। तो 26 और 28 को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा 54, और 30 करेंगे तो कितना आ जाएगा 84। 84 को 2 से आप डिवाइड करेंगे, 84 अपॉन में 2 करेंगे तो कितना आ जाएगा 42। एस की वैल्यू आ गई कितनी 42। हीरोन्स फॉर्मूला क्या होता है एक बार फिर से लिख देता हूं मैं, पूरे के अंडर रूट आता है, मान लीजिए बराबर है S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, यही होता है। तो यहाँ पे एस की वैल्यू तो पता है 42, ए बी सी की वैल्यू क्या, एक एक साइड की वैल्यू आप रख दीजिए ए बी सी में। कोई भी ऐसा जनरल नहीं कि ए की वैल्यू 26 रखनी है, ए की वैल्यू 28 रख दीजिए, 30 रख दीजिए, कोई एक रखिए, बस रिपीट नहीं करिएगा उनको, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ये अंडर रूट लगाता हूँ, बड़ा सा लिखता हूँ 42, S minus A, S minus A लिख देता हूँ, डायरेक्ट नहीं कर रहा हूँ। 42 माइनस में 26, यहाँ पे लिखता हूँ 42 माइनस में 28 और यहाँ पे लिखता हूँ 42 माइनस में 30। अब इसकी वैल्यू आप सॉल्व कर लीजिए, अंडर रूट फिर से लगा देता हूँ यहाँ पे, ये क्या हो जाएगा 42 और ये गुणे में 42 में से 26 आप माइनस करें कितना बचेगा 16, गुणे में 42 में से 28 माइनस करें कितना हो जाएगा 14, यहाँ पे कितना बचेगा ये बचेगा 12, ठीक है। अब आपको बस अंडर रूट को सॉल्व कर लेना है, ये तो ईजी काम है। देखिए 16 है तो ये डायरेक्ट 4 बाहर आ जाएगा, ठीक है। कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है कि इसको गुणा करते हैं उसके बाद निकालते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, इसको बस आप प्राइम फैक्टर्स में तोड़ दीजिए। कुछ नहीं समझ में आता है तो प्राइम फैक्टर्स में तोड़ दीजिए। 16 तो आपको पता चल गया, 4 का स्क्वायर है बाहर आ गया। 42 किसका स्क्वायर है नहीं पता है ना आपको, और होता भी नहीं किसी का, तो 42 को आप प्राइम फैक्टर्स में तोड़ दीजिए। क्या होता है सात छंग बयालीस होता है, तो सात गुणे में छः को कैसे तोड़ सकते हैं, दो गुणे में तीन। इसी तरह 14 का मतलब क्या होता है सात गुणे में दो, बारह का मतलब क्या होता है दो गुणे में दो गुणे में तीन। अब इसमें से आप पेयरिंग कर लीजिए, सात और ये सात एक पेयर बन गया तो एक सात भी आपका क्या गया बाहर आ गया। यहाँ पे मैं लिखता रहता हूँ सबसे बाहर आपका चार है और ये सात भी बाहर आ गया तो यहाँ पे बाहर लिखता हूँ सात। ये आपका दो है, ये दो इस दो से पेयर बनाया तो एक दो भी बाहर आ गया। ये आपका तीन है, ये इस तीन से पेयर बनाया तो ये आपका तीन भी बाहर आ गया। और कुछ बचा, हाँ ये दो पेयर बचे हैं तो ये भी आपके बाहर आ गए, ठीक है। अब आप इनको गुणा कर लीजिए, दो तिया छः, छः दूनी बारह, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी गुणे में चार करेंगे तो कैसे करना है अस्सी प्लस चार, आठ चौक बत्तीस, चार चौक सोलह, कितना आ जाएगा तीन सौ छत्तीस। बस ऐसे ही आपको कर लेना है मेंटल कैलकुलेशन। तीन सौ छत्तीस आपका आ गया, ये इसका एरिया आ गया किसका, ट्रायंगल का, तो एक सौ छत्तीस मीटर स्क्वायर ये इसका एरिया आ गया ट्रायंगल का। अब दोनों को आपको बस माइनस कर लेना है, तो तीन सौ छत्तीस माइनस में सतहत्तर आपको कर लेना है। तो सोलह में से सात जाएगा कितना आएगा नौ, बारह में से सात जाएगा कितना आएगा पाँच, और यहाँ पे बचा कितना होगा आपका दो बचा होगा तो दो आपका बाहर आ गया, दो सौ मीटर स्क्वायर ये एरिया बचा हुआ है जो गायों ने नहीं खाया है। तो ये आपका सेकंड वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, ट्रू होगा। ध्यान रखिएगा, कई लोग इसको क्वेश्चन को करना है इतना भी आपका कठिन नहीं। देखिए मैंने किया है, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है इस क्वेश्चन को करना। पहली बात तो इसको समझना कठिन होता है कि यहाँ पे पूछा क्या गया है। कई लोग होते हैं अच्छा ये दिया गया ये दिया गया है, बस वो सोचते हैं बस यही पूछा गया है कि ग्रेज्ड एरिया कितना होगा। अब देखिए 77 आपने निकाल लिया था कि ग्रेज्ड एरिया है कितना, दोनों तीनों गायों के द्वारा चरा गया है, तो वो भी आपका ऑप्शन में है, तो 77 निकाला, अच्छा मिल गया, बस यहाँ पे टिक किया और आगे बढ़ गए। या फिर उन उन्होंने ये 336 निकाल लिया तो इसको टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन आपका पूछा क्या गया है, अनग्रेज्ड एरिया। आपको 336 भी नहीं लाना है, 77 भी नहीं लाना है, इन दोनों को घटा के लाना है, क्या आता है दो सौ उनसठ, ये आपका सही ऑप्शन होगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा क्या यहाँ पे आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। और कभी भी ट्रायंगल वगैरह आता है और आपको यहाँ पे हाइट नहीं दी होती है तो आप हीरोन फॉर्मूला लगाइए, बहुत आसानी से आप इसका एरिया निकाल सकते हैं। चलिए चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। क्या लिखा हुआ है, the diameter of each wheel of a car is 70 centimetre. अब इस तरह के क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। देखिएगा इसमें क्या है, इस पूरे क्वेश्चन की अगर मैं भूमिका आपको पहले बताऊं कि क्वेश्चन को करना बहुत आसान होगा, ठीक है। क्वेश्चन को करने में ज़्यादा कैलकुलेशन भी नीड नहीं होगी, लेकिन यहाँ पे आपके लिए जो दशमलव का पार्ट होता है बहुत टफ होता है। देखिए अगर ऑप्शन को देखिए क्या है, zero point five two eight, five two eight, five two point eight, five point two eight. देखिए और मतलब आंसर इन्हीं चारों में से आपको पता है कि ये ही आपको आना है 528, लेकिन आपका ये पॉइंट कहाँ पे लगना है बस ये आपको डिसाइड करना होगा। यहीं पे गड़बड़ी किया तो आप इसमें से कोई भी ऑप्शन ला सकते हैं बहुत आसानी के साथ, ठीक है। गलत आप आंसर लाएंगे और आपका नंबर भी कट जाएगा। तो ध्यान से देखेंगे इसमें क्या यहाँ पे करना होगा। कहने की diameter of each wheel of a car is 70 centimetre की कार है उसके जो चक्के होते हैं, पहिए होते हैं, उसकी जो डायमीटर है वो क्या है, 70 centimetre. If each wheel rotates 400 times per minute, करें कि अगर ईच व्हील जितने भी पहिए हैं वो आपके एक मिनट में 400 बार अगर घूमते हैं तो बताना क्या है, the speed of the car in K M P H, kilometre per hour में आपको कार की स्पीड बतानी है। और यहाँ पे यूज़ करना है पाई बराबर बाईस बटे में सात। तो मान लीजिए कार का पहिया है, यहाँ पे ऐसे मैं बना देता हूँ, हालांकि टेढ़ा पहिया है ये, तो ये आपका पहिया है, मान लीजिए गोला ही समझिएगा, तो पहिया है और इसका डायमीटर दिया गया है कितना है, 70। डायमीटर का मतलब क्या है, ये आपका जो सेंटर से होकर के जाता है ये आपकी जीवा, तो ये आपकी डायमीटर है 70 सेंटीमीटर। तो हमको पता है कि आर कैसे निकालते हैं, डी बाई टू करके, तो डी बाई टू सत्तर बटे में दो कितना जाएगा, 35। तो आर की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ गई, 35 सेंटीमीटर आपका क्या आ गया, आर आ गया। तो बताइए आपका जो कार हो, कार का जो पहिया होगा ये एक राउंड में कितना चक्कर लगाया, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे हम? इस जो ये आपका सर्कल समझ लीजिए, इसका क्या निकाल लेंगे, सरकमफ्रेंस निकाल लेंगे, परिधि निकाल लेंगे। ये आपका पूरा एरिया एक चक्कर लगाएगा तो अपनी परिधि के बराबर ही तो एक चक्कर लगाएगा। तो हम निकाल लेते हैं कि एक चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा, फिर उसको क्या करेंगे, 400 से गुणा कर देंगे। बस इतना सा काम है आपका। तो हम क्या निकाल लें यहाँ पे, इसका सरकमफ्रेंस टू पाई आर. जब भी आपको पहिए का केस आता है, व्हील का केस आता है, तो वहाँ पे आपसे अगर डिस्टेंस पूछी जाए, चाहे स्पीड पूछी जाए, वहाँ पे आपको टू पाई are ही निकालना होता है, क्योंकि जो पहिया होगा वो एक बार में कितना चक्कर लगाता है वो उसके सरकमफ्रेंस के द्वारा ही डिसाइड होता है। तो सरकमफ्रेंस निकालने के लिए ध्यान रखिएगा, आपको आर का पता होना जरूरी है, डाई उसका रेडियस कितना है, ठीक है, चाहे वो डायमीटर से आप निकालिए, चाहे आपको डायरेक्ट दिया गया है तो डायरेक्ट आप यूज करिए। तो टू पाई आर निकालेंगे, यहाँ पे पाई की जगह पे बाईस बटे सात यूज़ करना है, तो दो गुणे में बाईस बटे सात और गुणे में आर की वैल्यू कितनी है पैंतीस, तो वो यूज़ करेंगे हम पैंतीस, ठीक है। सात पचे पैंतीस, बाईस गुणे में पाँच करेंगे कितना आएगा एक सौ दस, और एक सौ दस गुणे में दो करेंगे कितना आ गया दो सौ बीस। लेकिन है किसमें ये ध्यान रखिएगा, यूनिट्स का ध्यान आपको रखना होगा, सेंटीमीटर, तो ये किसमें आ गया सेंटीमीटर में आ गया। ये क्या है, एक आपके रोटेशन का ये आ गया, एक रोटेशन करेगा तो 220 सेंटीमीटर चलेगा। तो 400 अगर रोटेशन करेगा तो कितना दूर चलेगा ये, तो 400 रोटेशन करेगा तो 220 गुणे में 400, तो कितना आ जाएगा, 22 गुणे में 4 कितना होगा 88, और तीन जीरो आगे बढ़ा लीजिए, ये भी आया सेंटीमीटर में। ध्यान रखिएगा हमको बताना क्या है किलोमीटर पर आवर में, तो अभी हम इसको करते हैं, आखिरी में जाके कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। सेंटीमीटर में ये आ गया। ये क्या है, एक मिनट की बात है, एक मिनट में इतने सेंटीमीटर पहिया चलेगा, लेकिन निकालना क्या है किलोमीटर पर आवर में, यही ध्यान रखने वाली बात होगी, पर आवर में निकालना है। तो हमको अब क्या करना पड़ेगा, ये तो एक मिनट आया, तो एक घंटे में कितने आ, आपके मिनट होते हैं, तो एक घंटे में होते हैं साठ मिनट। तो ये जो भी आए इसको आपको साठ से भी गुणा करना होगा, तो एक आवर में पता चलेगा कितना दूर वो गया है। तो अट्ठासी गुणे में आपका ये कितना जाएगा सिक्सटी, ठीक है। तो इसको करना कैसे, अट्ठासी इंटू में सिक्स करना है, या तो आप डायरेक्ट गुणा कर सकते हैं, या तो आप ऐसे करिए कि इसको अट्ठासी को नब्बे समझिए और छः से गुणा करिए, कितना आ जाएगा पाँच सौ चालीस। लेकिन आपने छः का गुणा दो बार एक्स्ट्रा किया है तो आप बारह उसमें से घटा लीजिए, तो पाँच सौ चालीस में से आप बारह घटाएंगे कितना मिल जाएगा आपको पाँच सौ अट्ठाईस। देखिए पाँच सौ अट्ठाईस आपको मिल गया, बस समझ गए कि आपने सही किया हुआ है। पाँच सौ अट्ठाईस मिला और यहाँ पे तीन जीरो एक जीरो, तो आप चार जीरो यहाँ पे एक्स्ट्रा लगा लीजिए। ये तो आ गया एक घंटे में कितनी दूरी वो चला है। देखिए स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम। तो हमने यहाँ पे डिस्टेंस तो निकाल ली है कि, और यहाँ पे एक घंटे में टाइम एक घंटे के टाइम में कितनी दूरी वो चला है ये हमने निकाल लिया है। लेकिन ये सब कुछ किसमें है, सेंटीमीटर में है, लेकिन हमको निकालना किसमें है, किलोमीटर में निकालनी है दूरी को। तो किलोमीटर का मतलब क्या होता है, आपको पता क्या है कि एक सेंट एक आपका मीटर होगा तो कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो मतलब इसको 100 से भाग दीजिए। फिर आपको पता क्या है कि एक किलोमीटर होता है तो एक हज़ार मीटर के बराबर होता है, तो इसके गुणे में आप एक हज़ार और कर लीजिए। बस आप कैंसिल आउट करिए, दो जीरो से यहाँ से दो जीरो कटा, इस दो जीरो से ये दो जीरो कटा, ये कितना गया पाँच सौ अट्ठाईस बटे में दस, भाग करें कितना आ जाएगा बावन दशमलव आठ, ये आ गया आपका, और ये क्या आ गया किलोमीटर पर आवर में वैल्यू मिल गई। बस यही आपका आंसर हो गया। कौन सा ऑप्शन सही है देखिए, अब यहाँ पे ऑप्शन भी चूज करने में डिफिकल्टी होगी, तीसरा वाला ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। तो इसी तरह आपको करना है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। जो भी कन्वर्जन वाला प्रोसेस है इसको आप एकदम शुरुआत में कर लीजिए या फिर एकदम लास्ट में करिए, बीच में इसको करने की जरूरत नहीं। जैसे कुछ लोग यहाँ पे आके करेंगे फिर यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है, तो या तो एकदम शुरुआत में कर लीजिए आप कि आपको यहाँ पे दिया गया है सेवेंटी सेंटीमीटर, ये आपका है थर्टी फाइव सेंटीमीटर आया है, तो इसको आप यहीं से किलोमीटर में चेंज कर लीजिए तो आपके लिए आसान होगा करना, ठीक है। आखिरी में आके करिए तो भी और अच्छा है, तो आपको यहाँ पे आंसर सही सही मिल जाएगा। तो ध्यान रखने वाली बात क्या है कि जब भी व्हील का केस आएगा तो वहाँ पे आपको निकालना है क्या, सरकमफ्रेंस निकालना है, परिधि निकालनी है, तभी आप सारी चीज़ें वहाँ पे आसानी से बता सकते हैं। यहीं पे अगर केवल पूछा गया होता क्या कि उसकी कि डिस्टेंस आपको दे देता कि इतनी दूरी चलता है तो बताइए कितने चक्कर लगाता है वो, तो उसको भी आपको ऐसे ही करना था। आपको डिस्टेंस जब दिया गया है, चक्कर पूछा गया है, तो आप क्या करेंगे कि आपको यहाँ पे पूरी दूरी पता चल गई और आपको पता क्या है कि एक चक्कर में कितनी दूरी वो लगाता है, तो एक चक्कर में वो कितना चलता है 220 सेंटीमीटर, तो आपको यहाँ से क्या करना होता है, डिवाइड करना होता फिर, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको निकालना होगा, तो बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली बात नहीं होगी अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो। आगे चलते हैं, ये देखिए क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन को पढ़ के समझना थोड़ा सा कठिन होगा तो इसको ध्यान से हम पढ़ेंगे, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, A B C is an isosceles right angle triangle. एक एक पॉइंट आप ध्यान से देखिए। ए बी सी है जो क्या है, आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल है। आइसोसेलेस का मतलब क्या होता है, समद्विबाहु त्रिभुज। राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब क्या हो गया, समकोण त्रिभुज, ठीक है, कि समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है with angle B equal to 90 degree, कि एंगल बी ही उसका 90 डिग्री ये पहले ही बता दिया, तो स्पेसिफाई कर दिया है, तो आपको इसको ऐसे ही बनाना होगा जैसे इसने बताया है। तो मैं यहाँ पे मान लीजिए बना लेता हूँ, ये आपका ट्रायंगल बनाया, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। ये मैंने ए लिया और ये क्या लिया, बी लिया और ये क्या लिया, सी लिया। ये क्या है आपका 90 डिग्री पे है, ठीक है, 90 डिग्री पे बी आपका है। On the sides A C and A B two equilateral triangles A C D and A B E have been constructed. कह रहे हैं कि on side A C and A B, ए सी वाली साइड मतलब जो कर्ण है और ए बी वाली साइड जो भी है मान लीजिए लंब है, इन दोनों पे एक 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 इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाया गया है। मतलब यहाँ पे समझना क्या है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल बना है, मतलब यहाँ से एक ट्रायंगल और कंस्ट्रक्ट हुआ है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे क्या होगा, जितना ए बी की लंबाई होगी उतना इन दोनों भुजाओं की भी लंबाई होगी। तो इसको हम मानेंगे ई। ओके, फिर ए सी पर भी बना है इसी तरह, तो ए सी के लिए भी हम ऐसे बना लेते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है, आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल कुछ इस तरीके से मान लीजिए हमने बना लिया, ये आपका मान लीजिए हो गया डी। तो ये ए सी की लंबाई के बराबर इन दोनों भुजाओं की लंबाई होगी। तो क्या पूछ रहे हैं, the ratio of area of triangle A B E and A C D, कि ए बी ई और ए सी डी दोनों त्रिभुजों की एरिया का रेशियो क्या होगा, ये आपको निकालना है। तो कैसे करेंगे क्वेश्चन, सबसे पहले इसको ड्रॉ करना थोड़ा सा कठिन काम होगा अगर आपने पहले से इस तरह के क्वेश्चंस नहीं किए हैं तो, ठीक है। तो ड्रॉ करना इसको कठिन होगा, ड्रॉ कर लिया तब तो आसान हो सकता है। तो हम मान लेते हैं यहाँ पे क्या है, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ये प्रॉपर्टी ध्यान में रखिए। और यहाँ पे हम अगर BC को x मानेंगे तो AB भी क्या हो जाएगा, x। अब ध्यान रखिएगा AC और BC आपके ये x, x बराबर नहीं हो सकते हैं क्योंकि क्या है, कर्ण है। कर्ण हमेशा आपका लंब और आपके आधार से बड़ा ही होता है। तो ये अगर x x हो गया तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, कर्ण क्या होगा, कर्ण क्या होगा कि लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। तो लंब का स्क्वायर करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस आधार का भी स्क्वायर एक्स स्क्वायर, और इनका अंडर रूट हम निकालेंगे तो क्या जाएगा, ये करेंगे तो आपका हो जाएगा two x square under root में और आ जाएगा एक्स रूट टू। ये इसकी वैल्यू क्या आ गई, एक्स रूट टू। तो इतनी सी बात आपको बस समझ में आनी चाहिए। अब आप यहाँ से इजीली निकाल सकते हैं। आपको पूछा क्या गया है, रेशियो पूछा गया है ए बी ई और ए सी डी का। तो ध्यान रखिएगा कि जो पहले पूछा गया उसको आपको ऊपर रखना है। तो यहाँ पे एरिया ए बी ई बटे में एरिया ए सी डी ये निकालना है, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन देखिए जैसे वन इस टू थ्री है, टू इस टू, यहाँ पे देखिए जैसे वन इस टू टू भी है, टू इस टू वन भी है, तो यहाँ पे आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होगी, ठीक है। निकाल भी लिया आंसर सही तो यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं। तो हम ए बी का एरिया अगर निकालें तो ये आपका x है, तो ये भी x होगा और ये भी x होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या बताया गया, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, मतलब समबाहु त्रिभुज है, ठीक है। तो समबाहु त्रिभुज का मैंने आपको क्या फार्मूला भी बताया था, याद होगा फर्स्ट पार्ट में। क्या होता है समबाहु त्रिभुज का formula, root three by four A square, जहां पे ए क्या था, भुजा। तो बस हमको पुट कर देना है यहीं पे। तो समबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला है रूट थ्री बाई फोर। अब यहाँ पे ए की जगह पे क्या है, एक्स है, तो क्या करेंगे हम, एक्स स्क्वायर बटे में ये भी आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये भी एक्स रूट टू होगा और ये भी आपका क्या होगा, एक्स रूट टू होगा। तो ये भी क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई फोर, और यहाँ पे ए की जगह पे क्या रखना है, एक्स रूट टू, तो एक्स रूट टू और इसका होल स्क्वायर।
ये तो पूरा कट गया, root three by four, root three by four पूरा कट गया, बचा क्या है, ऊपर बचा है एक्स स्क्वायर, नीचे क्या है, जब स्क्वायर करेंगे इसका तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर और रूट टू का स्क्वायर करेंगे क्या आएगा टू, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, क्या गया वन अपॉन में टू, तो कौन सा आंसर सही होगा, थर्ड वाला आपका आंसर सही होगा। इसी में बस आप थोड़ी सी गलती कर देते, ए सी डी के ऊपर लिख देते, ए बी को नीचे, तो फोर्थ वाला ऑप्शन आप ट्रू करके आ जाते, जो कि क्या होता गलत होता। हालांकि निकाला आपने सब कुछ सही होता, लेकिन आपने यहाँ पे पढ़ने में या समझने में गलती की होती, जिससे क्या हो जाता गलत। तो इस तरह के क्वेश्चंस अगर आते हैं आपके एग्जाम में तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत होगी। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, पांचवा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। A playground is in shape of rectangle. कोई प्लेग्राउंड है जिसका शेप क्या है, रेक्टेंगल का शेप का वो है। मान लीजिए ऐसे आपका ये रेक्टेंगल के शेप का है। A sum of rupees one thousand was spent to make the ground usable at the rate of twenty five paisa per square metre. कह रहे हैं कि 25 पैसा पर स्क्वायर मीटर के रेट से उस ग्राउंड को यूजेबल मतलब उपयोग करने हेतु बनाया गया, तो टोटल खर्चा कितना हुआ, एक हज़ार रुपये खर्चा हुआ। टोटल ये खर्चा है एक हज़ार रुपये, और रेट क्या है कि 25 पैसा हर एक स्क्वायर मीटर पे उसने लिया हुआ है या खर्च किया हुआ है। कह रहे हैं कि if the length of ground is increased by 20 metre, कि अगर लेंथ को, ये जो लेंथ है, कह रहे हैं कि इसको अगर 20 मीटर इंक्रीज कर दिया गया तो what will be the expenditure at the same rate per square metre. कह रहे हैं कि अब बताइए कि एक्सपेंडिचर क्या होगा, इसी सेम यहाँ पे 25 पैसा अगर है तो सेम रेट पे आपका एक्सपेंडिचर क्या होगा। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि अब रेट अगर वही सेम रहता है तो खर्चा कितना होगा। तो अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए तो आपको अगर यहाँ पे एरिया निकालना होता है किसी भी रेक्टेंगल का तो आपको दो वैल्यूज़ पता हो, होनी चाहिए, लेंथ और ब्रेड्थ, एल इंटू बी होता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में ये तो बताया गया है कि लेंथ आपकी 20 मीटर बढ़ाई गई, लेकिन पहले लेंथ कितनी थी इसकी कोई भी जानकारी नहीं है, और ना तो यहाँ पे आपको बी बताया गया है कि ब्रेड्थ इसकी कितनी है। तो अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करना चाहें तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं कर सकते हैं। तो अगर आपके इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो इसका आंसर क्या होता है, डेटा इनएडिक्वेट, मतलब आपका जो डेटा है वो आपका सफिशिएंट नहीं है, या फिर आप लिखेंगे कैन not be determined, कि आपका ये डिटरमाइन नहीं किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन में, अगर फर्दर इसी क्वेश्चन में अगर मैं बी की वैल्यू यहाँ पर लिख देता हूँ कि मान लीजिए ब्रेड्थ आपका दे दिया गया फिफ्टी, मान लीजिए आपकी फिफ्टी मीटर दे दी गई ब्रेड्थ, ठीक है, तब आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को यहाँ पे ऐसे लिखा है, कुछ लोग होते हैं जो तुरंत जुट जाते हैं करने में कि वो पच्चीस को पच्चीस से भाग करेंगे एक हज़ार को, ऐसा सब कुछ काम करने लगे। लेकिन अगर आप छोटा सा पॉइंट यहाँ पे देखें, आप कुछ भी निकालेंगे तो आपको लेंथ और ब्रेड्थ पता होनी चाहिए। लेंथ और ब्रेड्थ के बारे में यहाँ पे जानकारी नहीं दी गई है कि एक्चुअल में दोनों में से किसी एक की भी जानकारी होती तो आप निकाल सकते हैं। आपको पता है आपका एक इक्वेशन है तो एक अननोन होना चाहिए। यहाँ पे हमारा एक इक्वेशन है लेकिन यहाँ पे दोनों ही आपके क्या है, अननोन है। तो यहाँ पे आपका फॉर्मूला काम नहीं कर सकता है, तो डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर होता तो पांचवा ऑप्शन यहाँ पे अगर लिखा होता सी एंड डी, तो वही आपका क्या होता, ट्रू होता। तो अगर यहाँ पे अगर मैं कहता हूँ चलिए बी दे दिया कि 50 मीटर है, अब आप निकालिए, तो कैसे करेंगे इसे? तो आपको पता क्या है कि एक हज़ार रुपये टोटल खर्च हुए हैं, ठीक है, और रेट क्या है 25 पैसा हर एक स्क्वायर मीटर पे खर्च हुआ है। तो यहाँ से हम ये एरिया तो निकाल सकते हैं ना कि कितना एरिया आपका होगा। कैसे, एक हज़ार रुपये टोटल हैं और 25 पैसे हर एक स्क्वायर मीटर पे खर्च हुए हैं, तो हम यहाँ पे क्या करें, 25 पैसे से इसको क्या करें, भाग दे दें, ठीक है। लेकिन ये क्या है, पैसे में है और ये क्या है, रुपए में है, तो इसको भी हमको अगर रुपया बनाना होगा तो हम क्या करेंगे, बटे में क्या कर देंगे, 100 कर देंगे। तो ये कितना आ जाएगा, वन बाय फोर, ये फोर ऊपर गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये आपका आ जाएगा चार हज़ार मीटर, ठीक है, चार हज़ार स्क्वायर मीटर ये आ जाएगा एरिया, ठीक है। यहाँ से आपको एरिया निकाल लेना है। तो इतनी सी बस छोटी सी बात थी आपको। बहुत सारे लोग इसको पच्चीस चौके सौ कर देंगे और ये चालीस स्क्वायर मीटर निकालते हैं, जबकि ये भूल जाते हैं कि यहाँ पे यूनिट क्या है, पैसा है, और ये यूनिट क्या है आपका, ये यूनिट है आपका रुपया, ठीक है, रुपीज़ है। दोनों को आपको सेम करना होगा, चाहे पैसे को रुपए में बदलिए चाहे रुपए को पैसे में, तभी आपका सही एरिया आएगा। तो एरिया आपको पता चल गया कितना है, चार हज़ार मीटर स्क्वायर। और ब्रेड्थ आपको पता है कितनी है, पचास है, तो हमको पता है एल इंटू बी बराबर कितना है, चार हज़ार, और यहाँ पे ब्रेड्थ कितनी है, पचास, तो एल निकाल सकते हैं आसानी से, चार हज़ार बटे में क्या करेंगे, पचास, जीरो से जीरो कटा और ये पाँच अट्ठे चालीस, लेंथ कितनी आ गई, अस्सी मीटर ये लेंथ आ गई आपको। बस अस्सी मीटर आ गई, कह रहे हैं बीस मीटर और बढ़ा रहे हैं, मतलब अब लेंथ कितनी हो जाएगी, अस्सी प्लस में बीस और बढ़ा दिया तो कितनी हो गई, सौ, ठीक है। रेट आपका सेम ही है, तो आप निकाल लीजिए अब एरिया कितना हो जाएगा, एल इंटू बी फिर से करिए तो क्या हो जाएगा, सौ गुणे में बी की जगह पे पचास, लेंथ बदली है ब्रेड्थ वही है, तो कितना आ जाएगा अब ये पाँच हज़ार, और यहाँ पे फिर से पच्चीस पैसा है आपका, पच्चीस पैसा पर स्क्वायर मीटर का खर्च है, वो क्या है, सेम है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वन बाई फोर करेंगे, फिर से पच्चीस बटे में सौ क्यों करें, वन बाई फोर आप सीधे लिखिए और आप भाग दे दीजिए, कितना जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस और ये आपका जीरो, बारह सौ पचास रुपये आ गया। कौन सा ऑप्शन सही है, पहला वाला ऑप्शन आपका सही है, ये आपका आएगा। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है उसको आपको कैसे निकालना है। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे तो आपको इसी तरह आपको करना होगा। देखिए इस क्वेश्चन को करने का एक तरीका और हो सकता था, कैसे कर सकते थे कि आपको पता क्या है कि अगर आपने ब्रेड्थ आपको पता है कि पचास यहाँ पे दिया गया है तब की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर ब्रेड्थ नहीं दिया गया है तब तो एक ही तरीका है सी एन डी, ठीक है। ब्रेड्थ अगर मान लीजिए पचास तीस कुछ भी दिया गया है तब आप कैसे निकालेंगे कि लेंथ में इंक्रीमेंट हो रहा है बीस मीटर का, ठीक है।
मतलब लेंथ इसकी 20 मीटर से बढ़ रही है, लेंथ मान लीजिए ये है 20 मीटर से बढ़ रही है, लेकिन इसकी चौड़ाई में कोई कमी आई नहीं है। मतलब इतना बस आप एक्स्ट्रा निकाल लीजिए कि इतना एरिया कितना है, बस आपका काम हो जाएगा। आपको पता क्या है कि इतने के लिए तो आपने एक हज़ार रुपये पहले ही पे किया हुआ है, एक्स्ट्रा कुछ और बढ़ा है तो उसका बस खर्चा आप निकाल लीजिए। मतलब क्या कि ये आपका 20 मीटर है और ये आपका क्या है 50 मीटर है। 50 गुणे में 20 करेंगे कितना जाएगा, 50 गुणे में आप 20 करेंगे आ जाएगा आपका 1000, और 1000 को आपको एक बटे चार बस कर देना है, कितना जाएगा ये 250। मतलब आपका इसका खर्चा कितना आ जाएगा 250, तो एक हज़ार ढाई सौ कितना जाएगा 1250। वहाँ से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। कहने का मतलब ये, चाहे आप इधर से करिए चाहे इधर से करिए, आंसर आपका सेम आएगा, लेकिन तब जब लेंथ और ब्रेड्थ में से कोई एक दिया होगा तब। मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा। पांचवा क्वेश्चन भी इस तरह के और भी क्वेश्चंस होते हैं जो बहुत सिंपल होते हैं, तो मैंने नहीं लिए हैं। जैसे यहाँ पे आपको दे देगा कि एक टाइल है जिसका आपका लेंथ इतना है, मान लीजिए दे दिया लेंथ उसकी 2 है, उसकी ब्रेड्थ जो है 1 है। अब आपको निकालना क्या है कि इसमें कितनी टाइलें आपकी लगेंगी। एक टाइल का खर्च दे देगा, मान लीजिए दस रुपये है तो बताइए कितने रुपए की टाइल लगेंगी। तो ये सारे क्वेश्चन तो बहुत आसान होते हैं। पूरे का एरिया आप निकाल लीजिए, रेक्टेंगल का एरिया कितना है, एक टाइल का एरिया कितना है, दोनों को डिवाइड कर दीजिए। नंबर ऑफ टाइल्स निकल आई, नंबर ऑफ टाइल्स जैसे ही आपको निकल आती हैं, जितना भी रेट आपसे कहता है आप वो आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे इसी क्वेश्चन को अगर कर दूं कि यहाँ पे मुझे मान लीजिए यहाँ पे लेंथ दिया हुआ है 80 और ब्रेड्थ दिया हुआ है 50, तो मुझे पता है कि इसका टोटल एरिया कितना है 4000 मीटर स्क्वायर। एक टाइल की लेंथ आपकी मान लीजिए यहाँ पे दी गई है, लेंथ आपकी एक दी गई है, ब्रेड्थ दी गई है 2, तो एक टाइल का एरिया कितना हो जाएगा, 2 गुणे में एक कितना आ जाएगा 2। तो यहाँ पे कितनी टाइलें बिछ सकती हैं, तो मैं क्या करूँगा, ये जो टाइल का एरिया है उससे डिवाइड कर दूंगा, तो दो दूनी चार कितने आ जाएगा, 2000 टाइलें यहाँ पे बिछेंगी। एक टाइल का खर्च अगर दस रुपये है तो टोटल कितना खर्च आएगा, तो 10 का आप बस गुणा कर दीजिए, कितना आ जाएगा 20,000, ये आपको वैल्यू मिल जाएगी। तो इसी तरह आपको करना है, बिल्कुल टेंशन लेने वाली बात यहाँ पे नहीं होगी। तो इस वीडियो में बस 5 ही क्वेश्चन मैंने ये लिए हैं, मेरे ख्याल से आपको ये पसंद भी आए होंगे, समझ भी आया होगा कैसे मैंने इसको बताया है और कैसे आपको एग्जाम में भी करना है। तो वीडियो आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि समझ में आया है जो मैंने बताया है कि नहीं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक भी करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करिए, जिससे ये वीडियो आगे लोगों तक भी पहुंच सके। और फिर भी आपको टू डी से रिलेटेड और कुछ प्रॉब्लम होती है, खास तौर पे बैंकिंग सेक्टर को ध्यान में रखते हुए एसएससी वाले जो लोग होंगे वो इस पर फोकस नहीं करेंगे कि अभी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे छूट गई हैं, क्योंकि एसएससी के लिए एक तो मैंने दूसरा चैनल बनाया हुआ है, आप उसको जाके सब्सक्राइब करिए, उस पर भी मैं ट्रिग्नोमेट्री के वीडियोस डाल रहा हूँ, धीरे धीरे करके उस पर मैं सारी चीज़ें कवर करूँगा। ये एसएससी के लिए नहीं है, बैंक के लिए होगा, तो बैंक में आपके इससे ज़्यादा और बहुत ज़्यादा वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस यहाँ से नहीं पूछे जाते हैं, ज़्यादातर आपके थ्री डी पे वो फोकस रखता है। तो बैंक के लिए इतना ही सफिशिएंट होगा। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट कर दीजिएगा वीडियो के नीचे कि आपको इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो रही है टू डी वाले में, जिससे मैं आगे अगर वीडियो बनाऊंगा तो उसको भी इंक्लूड कर लूँगा।
तो इस वीडियो में तो बस इतना ही होगा। एसएससी के जो लोग हैं जो तैयारी कर रहे हैं एसएससी के लिए स्पेसिफिक एडवांस मैथ की वीडियो चाहिए और उसकी इंग्लिश और रीजनिंग के वीडियोस चाहिए तो उसके लिए एक अलग सा चैनल है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे भी देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे जाके आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की जो वीडियोज़ हैं आपको डेली मिलती रहे और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती रहे। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.